तो आज की वीडियो का टाइटल और थममेल आपने देख लिए होगा कि आज हम किस टॉपिक डूपर में बात करने वाले हैं तो आज का जो टॉपिक है दोस्तो हमारा होने वाला है फिलिप कार्ट पैले अटर क्यों पर में थोड़ा से जल्दी वीडियो लेकर आया हूं क्यो अभी तक आप डीजवल नहीं हुए अभी तक आप अपना फिलिप कार्ट पैलेटर को यूज नहीं कर पा रहे है तो आज की वीडियो यदि आप लोग पूरा देख लेते हो तो यकीनियन मानिये कि आप जो अपने पैलेटर को एक्टिवेट करना की मदद मिलने वाली है त खुद देख सकते हैं मेरे चैनल पर यदि आप लोग मेरे पुराने वीवर हैं तो आपको पता होगा कि मैंने भी कितनी प्रॉब्लमों से जो है अपने फिलिप कार्ट पैलेटर को एक्टिवेट कराया है यदि आप लोग मुझे पहले से देख रहे हो तो आपको साइज ज कि लिमिट देखो गए तो आपको जो है थोड़ा सी हैरानी होगी यहां पर देखे मेरे जो फिलिप कार्ट की लिमिट है क्रेड़िट इज नब्बे हजार रुपे की यानि की नब्बे हजार तक समान जो है फिलिप कार्ट की मदद्स से बायनों कर सकता हूं तो काफी कि आप किस तरीके से कर सकते हैं मैं आपकी सभी प्रोब्रम को अच्छे तरीके से जानता हूँ आप लोग जो है अभी अभी फिलिप काड पर आए हो अभी आपने स्टार्ट की है कोई बात नहीं आपको थोड़ा से यहां से टाइम देना है यानि कि आपको स्वापिंग होगा या करता ही होगा तो उनसे आपको रुक्वेस्ट करना है कि जो है आपका जो है हम अपने अकाउंट से कर देंगे जैसे हमारा जो है सिवल स्कोर बढ़ जाएगा तो हमारा भी कुछ काम हो जाएगा तो हमारा फिलिप काड पैलेटर एक्टिवेट हो जाएगा आपको यह कर देना आपके दोस्त भाई फैमिली मेंबर किसी को भी स्वापिंग करना है तो आपको अपने एकाउंट से उसका ओर्डर प्लेस नौ करना है यानि कि बायनो करना है आपको यह करना है करके मैंने भी अपना फिलिप काउट कराया है उसके बाद दूसरा सबसे इंपोर्टेंट तरीका दोस्तों मैं आपको बताता हूं आप लोग स्वापिंग करना बहुत अच्छी बात है लेकिन जब भी आप लोग स्वापिंग करना तो सोच समझ कर ही करना बाद में यह ऐसा ना कर करता था और करता था महीने पंदे दिन में एक और मंगाता था और उसको भी कैंसिल कर दीता जिसके कारण से मैं जो है इलीजिवल ही नहीं हो पाया आपको यह करना है और दूसरी बात आप अथारा एज से ऊपर होने चाहिए जब भी आपका पैन कार्ड वगर जब लगेग हैं तो आप जो है तीसरा important point मेरा यही है कि आपको IDFC bank से contact करना है contact कैसे किया जाता है आप सोच पर पढ़ा रहे होगे कि हम किस तरी किसम से contact कर सकते हैं तो घबराने की बात नहीं है मैंने already video बनाई है आप लोग मेरे channel पर जाकर playlist पर देख सकते हैं कि flip card पर IDFC bank से contact कैसे किया जाता है आपको मेरी video वहाँ देखने को मिल जाएगा आप उस video को एक बार watch कर लेना आप से contact करने आ जाएगा यह आपको इतना ही request करना है कि sir हम eligible हो चुके हैं हमने आप लोग करने की इतना ही processing है उसके बाद आप लोग करना है कि यह video आप देखना चाहते हैं नहीं तो आयोग जो मैंने इस video पर आपको बताया समझाया आपको समझ पर आ गया है आपको समझ पर आ गया है होगा यदि इस video से आपको तो रजबी कुछ हैल पर मिली हो जानकारियत चीले तो प्लीज इस video को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना क्योंकि ऐसा content ऐसी video आपको हमारे चैनल पर ही देखने को मिल जाती है चलिए इस video पर तो इतना ही मिलता है किसी नेस्ट इंडस्ट इंडस्ट पर तब तक देखने जाने जारो